हेलो फ्रेंज आज हम कंपेरिसन करेंगे MI Redmi Note 9 में Ropo E5 2020 में और जाने के दोनों में से बेस्ट फोन कौन सा है तो चल ये वीडियो सुरू करते हैं तो हम बात करते हैं डिस्पले से MI के डिस्पले है 6.5 फीटे 3 इंच की Ropo की है 6.5 इंच की MI में Full HD में डिस्पले दे गई है और Ropo में HD में है और दोने ही फोनों में iPad से ये डिस्पले का यूज़ किया गया है बात करते हैं प्रोसेसर की तो MI का है Mediatek का G85 CPU है 2.5 चुरू की का हर Octocore का और समी 12.9 मिटेस का FinFET और सका GPU है G22 है MC2 का OPPO का प्रोसेसर है Snapdragon 665 का CPU है 2.5 चुरू की गहार Octocore का और समी 11.9 मिटेस का FinFET और सका GPU है 610 का प्रोसेसर के मामले में MI आगे है OPPO से कि ये compare करता है Snapdragon 665 को MI का प्रोसेसर बात करते हैं OPPO डिस्टिम के तो MI का है Android 10 Pi का OPPO का है Android 11 20 Pi का बात करते हैं back camera के MI का back camera गः ब ग्रार्रण 2 2 closer to ऑपो का back camera में 12 लकाद बार पलस OPPO का front camera है 8 pelo Lightning 230 Pi की ÖPPO में 25000ी और दोनों फोनों फोनों बैटर्रि में थोड़ा वहुद फरक है दोनों फोनों में बैटरी टाइप스 का अरु सकते हैं बात करते हैं चार्जर की तो यह सब्सक्रांट आफ़ा का चार्जर में 15 वाट का जो से बात करते हैं तो आप दौन ही फिर दो सीम में आजक हो में आफ़ाइज यहके नों बात कते है, RAM की तो MI में RAM है 3GB चार्ज Imma और 6GB की और रोपो में RAM है 3GB और 5GB की बात कते है, Memory की तो MI में Memory है, 64GB और कवाच्च जटाओ सिव्दीच और रोपो में Memory है, 64GB की बात कते है, Price की तो MI का जो Suspective Price है 11000 और 12000 का दाषी बास होने वाला ही अगर आप दोने फोन से कौन सा फोन पसंद आया, कौन सा फोन आपके पास है और कौन सा फोन आप लेना पसंद करोगी